नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। ज्ञानवापी मस्जिद मामले में कोर्ट का ऐतिहासिक फैसला, हिंदुओं की जीत पर कोर्ट ने लगाई मोहर, मुस्लिम पक्ष को झटका देते हुए कहा केस सुनने लायक, अगली सुनवाई 22 सितंबर को। देश भर में gangsters के खिलाफ NIA ने चलाया अभियान, सात ठिकानों पर की छापेमारी, gangsters के आतंकी कनेक्शन की हो रही जांच। कोयला घोटाले केस में ईडी का ममता के रिश्तेदारों पर शिकंजा, Abhishek Banerjee के बाद उनकी साली को ईडी ने किया तलब, हुई पूछताछ। अरविंद केजरीवाल का खोखला झूठ फिर हुआ बेनकाब, गुजरात के आप दफ्तर पर पुलिस की रेड का दावा निकला झूठा, पुलिस ने रेड से किया इनकार। कांग्रेस पार्टी के ट्वीट से मचा बवाल, RSS की ड्रेस में आग लगी फोटो की पोस्ट, BJP हमलावर, कहा भारत में आग लगाने का काम कर रही है कांग्रेस, ट्वीट तुरंत डिलीट हो गया। आज की सबसे पहली खबर ज्ञानवापी मस्जिद पर कोर्ट के ऐतिहासिक फैसले की। ज्ञानवापी मस्जिद मामले में आज का दिन काफी अहम था। आज कोर्ट ने ज्ञानवापी मामले को लेकर जो फैसला सुनाया है वो वाकई किसी खुशी से कम नहीं है। Gyanvapi Masjid Case में Varanasi court ने हिंदू पक्ष की दलील को मान लिया है और केस को सुनने लायक बताया और मुस्लिम पक्ष की याचिका को खारिज करते हुए अगली सुनवाई 22 सितंबर तय की है। डॉक्टर साहब, हिंदुओं की कितनी बड़ी जीत हुई है?
इतनी बड़ी जीत है कि आप कह सकते हैं कि आज सिर्फ केस की सुनवाई की शुरुआत ही नहीं हुई, बल्कि काशी विश्वनाथ में जिस जगह पे इस वक्त एक मस्जिद है, वहां पे जो ज्योतिर्लिंग मिला है उस पे एक भव्य शिव मंदिर के निर्माण का काम भी आज से शुरू मान लेना चाहिए।
जी। हम्म।
वो क्यों? क्योंकि सिर्फ फैसले में जो उसके टेक्स्ट आए हैं उसमें बनारस के कोर्ट ने न सिर्फ इस केस को, याचिका को मेंटेनेबल माना, मतलब ये कि सुनवाई के योग्य माना, साथ ही साथ जो तमाम दलीलें जो मुस्लिम पक्ष की तरफ से दी गई थी उसको भी रिजेक्ट कर दिया। जैसे उसमें जो सबसे बड़ा जो, जो दलील बताया जा रहा था मुस्लिम पक्ष की तरफ से कि ये जो places of worship act special provision 1991 की वजह से आप कोई भी इस तरह के विवादित पूजा स्थल को कानून में, कोर्ट में आप उसकी सुनवाई नहीं कर सकते, उसे कोर्ट ने निरस्त कर दिया। मतलब दरवाजा खुल गया। काशी विश्वनाथ, ज्ञानवापी, कुतुब मीनार, कृष्ण जन्मभूमि, इस तरह के जो तमाम केसेस जो पेंडिंग हैं, जहां मुस्लिम आक्रांताओं ने मंदिरों को तोड़कर मस्जिद बना दी, उन सब केसेस के ऊपर आज के फैसले का इंपैक्ट होगा। ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि दूसरी तरफ दो दिन पहले खबर आई कि जो कानून राम जन्मभूमि अयोध्या में जो एक विवादित स्ट्रक्चर बना हुआ था, उसके गिराए जाने के बाद कांग्रेस पार्टी ने मुस्लिम वोट के लिए, मुस्लिम अपीजमेंट के तहत ये कानून जो लाया गया, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में भी जिरह होने वाला है। अगर ये कोर्ट से ये कानून इलीगल घोषित कर दिया जाता है तो कई सारे ऐसे विवादित जगहों के ऊपर जो इतिहास में गलतियां हुई हैं उसको सुधारने का मौका हिंदू समुदाय को मिलेगा।
जी डॉक्टर साहब, ज्ञानवापी मस्जिद मामले पर ऐतिहासिक फैसला हुआ है और gangsters से आतंकियों के कनेक्शन पर NIA फैसला करने के मूड में है। देश भर में NIA की टीम ने साठ ठिकानों पर ताबड़तोड़ छापेमारी की है। NIA दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल में gangsters के ठिकानों पर छापेमारी की है और उनके आतंकियों के साथ रिश्ते के सबूत इकट्ठे कर रही है, क्योंकि सिद्धू मूसेवाला की हत्या में शामिल gangsters के आतंकियों के साथ नेक्सस की बात सामने आई। देश और विदेशों की जेलों के अंदर से गैंगस्टर क्राइम सिंडिकेट चला रहे हैं, जिसके बाद बड़ा कदम उठाते हुए NIA ने बड़ी छापेमारी की है। डॉक्टर साहब, NIA की इस छापेमारी से gangsters पर गाज गिरी और कितनी परेशानी बढ़ गई उनकी?
देखिए, ये तो गृह मंत्री अमित शाह की सोच को आपको सलाम करना पड़ेगा। ये मूसावाला की मौत के बाद जिस तरह से एक जगह बाकायदा इनकाउंटर हुआ, जो असलहा इनके पास से मिल रहे हैं, जो बंदूकें इनके पास से मिल रही हैं, ये पाकिस्तान से आ रहा, आईएसआई दे रहा, दाऊद इब्राहिम के गैंग से इनका कनेक्शन है। और ये पूरा का पूरा ये अलग अलग नाम से ये गैंग्स चलते हैं, चाहे वेस्टर्न यूपी हो, चाहे वो हरियाणा हो, दिल्ली हो, राजस्थान का कुछ इलाका है, हरियाणा है, पंजाब है, हिमाचल है। और इन लोगों की शक्ति ऐसी और हिंदुस्तान का कानून ऐसा लुंज पुंज है कि इन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती।
तो अब जैसे ही इस तरह के असलहे के बारे में मालूम चला, अमित शाह ने कहा कि इस बीमारी को इस पूरे नॉर्थ India से गायब करने का ये सबसे सही वक्त है। ये जहां तहां ये जो बिल्कुल ऑर्गेनाइज तरह का जो क्राइम होता है, जो दहशत शहरों में फैलते हैं, उसको खत्म करने का एक ही तरीका है। कानून हमारे पास है नहीं कि जिसके जरिए इन लोगों को बिल्कुल पकड़ के बंद करके आप उसको सड़ा दें जेल के अंदर, पनिशमेंट भी नहीं मिलता, केसेस जो है वो लंबा चलता रहता है। तो NIA की एंट्री दी गई। क्यों? क्योंकि इन लोगों की करतूत की वजह से NIA को एक स्कोप मिल गया कि इनके रिश्ते आईएसआई और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से है, क्योंकि असला बारूद जितना आ रहा है वो पाकिस्तान से आ रहा है। तो अचानक ये NIA की अब तक की सबसे बड़ी छापेमारी है। और आप देखिए, ये जो gangsters पकड़े जा रहे हैं उनको ये कहा जा रहा है कि भाई कानून के हिसाब से, जो पुलिस कानून जो है उसके हिसाब से इनको ट्रीट किया जाए। इनको ये समझ में नहीं आ रहा, ये स्थानीय पुलिस ने रेड नहीं किया है, ये NIA है। जो लोग पकड़े जाएंगे वो सदा के लिए जेल के अंदर ही सड़ते रह जाएंगे।
जी बिल्कुल, NIA ने gangsters पर नकेल कसने का जिम्मा उठा लिया है, तो वहीं ईडी ने घोटालेबाजों पर अपना एक्शन लेना जारी रखा है। बंगाल में इन दिनों ईडी कई घोटालों की जांच कर रही है, जिसमें कोयला घोटाला चर्चा में है, क्योंकि इसके तार ममता के रिश्तेदारों से जुड़ने लगे हैं। Abhishek Banerjee की साली को ईडी ने कोयला घोटाले में समन देकर तलब किया है, लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि menaka gambhir ईडी के ऑफिस रात के साढ़े बारह बजे पहुंच गईं। उनका कहना था कि ईडी ने बुलाया है, लेकिन ईडी का दफ्तर बंद था। आज फिर पूछताछ के लिए बुलाया गया और कई सवाल दागे गए। डॉक्टर साहब, menaka gambhir को ईडी ने क्या वाकई रात के साढ़े बारह बजे बुलाया था, और अगर बुलाया था तो क्यों?
देखिए, एक ये टाइपिंग एरर की वजह से ये हुआ।
जी।
वो भाग रही थी बैंकॉक। क्यों भाग रही थी भाई? यहां आपके ऊपर पूछताछ के लिए बेताब है ईडी। आपके जीजा जी को ईडी पूछताछ कर चुकी,
जी।
बहन का भी नाम है इस केस में, और ईडी ये कह रही है कि आप लोगों के रिश्ते अनूप मांझी के साथ हैं जो कोयला का स्मगलिंग करता है, और वो Abhishek Banerjee हो या फिर उनकी पत्नी हो या उनकी ये साली, इन लोगों को पैसे दिया करता था। बैंकॉक में आपके खाते और लंदन में आपके खाते, जिसमें ये पाप की कमाई जमा होती है। ये आरोप है, पूछताछ तो करना पड़ेगा। आप कोर्ट चली गई और कोर्ट में आपने राहत ली कि भाई कलकत्ता के अंदर ही पूछताछ हो, तो आप भाग क्यों नहीं थी? जब भागा भागी में इनको पकड़ लिया गया, क्योंकि रेड रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया हुआ था, तो आपको एक सर्व किया गया नोटिस, नोटिस में कहा गया कि भाई 12 बजे आना है, तो ये पीएम के जगह एएम टाइप हो गया, तो ये 12 बजे रात में पहुंच गई अपने वकील के साथ, मीडिया वालों के साथ।
जी। हम्म।
तो वहां पे जब ये गलती ईडी को पता चला तो ईडी ने फ्रेश समन दिया सवेरे सवेरे कि 12 एएम नहीं 12 पीएम। तो वो 12 बजे वो गई हैं, उनसे पूछताछ जारी है, उनको इस बात का जवाब देना पड़ेगा कि आखिर अचानक से अकेले आप बैंकॉक जाने का प्लान बनाया तो क्यों बनाया। लेकिन मामला यहीं पे खत्म नहीं हो रहा। मेनका गंभीर की तरफ से ये बताया जा रहा है कि वो कोर्ट मूव करेंगी और ईडी के इस एक्शन को इस तरीके से चैलेंज किया जा रहा है कि आपको कुछ रिलीफ दिया गया था तो आपने लुकआउट नोटिस क्यों जारी कर दिया। आपको बाहर जाने के लिए छोड़ दिया जाता कि भाई आप भाग जाओ, कोई पूछताछ ही ना हो, फिर बैंकॉक में कौन कहां गया नहीं गया। आप देखिए जैसे गायब है पार्थो चटर्जी की एक और सहेली मोनालिसा दास, वो बताया जा रहा है बांग्लादेश में, हिंदुस्तान में है ही नहीं, जिसका शांति निकेतन में कई सारे फ्लैट्स वगैरह उसके नाम आ रहे हैं। तो ये सारी चीजें हैं। ममता बनर्जी कह रही हैं कि ये एजेंसियों की राज चल रही है हिंदुस्तान के अंदर, गड़बड़ होगा, आपके लोग अपने घर के अंदर नोटों का पहाड़ रखेंगे तो ईडी का राज चले, जनता तालियां बजाएगी।
जी डॉक्टर।
सीबीआई आपको पकड़ के ले जाए, जनता तालियां बजाएगी। इस देश की दिक्कत यह है कि हिंदुस्तान की एजेंसियां अब तक नेताओं को छोड़ती आई हैं, अब पहली बार इस तरीके से पकड़ धकड़ हो रही है तो इनको मिर्ची लग रही है।
जी डॉक्टर साहब, एक तरफ ईडी सीबीआई की छापेमारी चल रही है तो दूसरी तरफ केजरीवाल पुलिस छापेमारी का झूठ फैला रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने अपने अहमदाबाद ऑफिस पर गुजरात पुलिस की छापेमारी का दावा किया है, जिसकी जानकारी एक नेता ने ट्वीट करके दी, जिस पर केजरीवाल ने भाजपा को घेरते हुए कहा कि दिल्ली के बाद अब गुजरात में भी रेड शुरू हो गई है। गुजरात में आम आदमी पार्टी के पक्ष में आंधी चल रही है, लेकिन ये झूठ तब पकड़ा गया जब गुजरात पुलिस ने कोई भी छापेमारी करने से इनकार कर दिया कि हमारी तरफ से कोई रेड नहीं की गई है। डॉक्टर साहब, पुलिस तो कह रही है कोई रेड नहीं हुई, तो फिर किसने रेड कर दी?
देखिए, ये हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल है, इसके ऐसा ड्रामेबाज मिलना बड़ा मुश्किल है पूरी दुनिया में। खुद छापेमारी कर ली होगी, खुद ही कुछ लोगों को भेज दिया होगा, ये इसका तमाशा, लोगों को इमोशनली ब्लैकमेल करना, इससे बेहतर कौन ही जानता।
जी।
दिल्ली के लोगों को इसने बेवकूफ बना दिया, पंजाब के लोगों को बेवकूफ बना दिया, अब ये गुजरात में गया है यही ड्रामा लेने के लिए। ये ठीक वैसा ही जैसे पंजाब चुनाव से पहले मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया जाएगा, हमें एक जज ने बताया है कि तुम्हारे खिलाफ एक्शन, नाम नहीं बताएगा कभी, आरोप लगा देगा दस तरीके का, और झूठ झूठ तो ये इस हिसाब से बोलता है, इस कॉन्फिडेंस से बोलता है ये लोग कि सच बोलने वाले भी डर जाएं। अब इसने क्या किया, जाना था आज इसको गुजरात कैंपेन पे, तो माहौल कैसे बनाया जाए, खबर कैसे, सोशल मीडिया को कैसे, ये जिंदगी जीता ही है मीडिया में जीवित रहने के लिए, चाहे इसके लिए इसको कोई भी झूठ बोलना पड़े, कोई भी झूठी कसम खाना पड़े, ये अपने सगे संबंधियों को भी मार करके भी मीडिया में छाना चाहता है।
जी।
ये इस तरह की विरक्ति वाले दिमाग, माइंडसेट है इसका। He is a narcissist. अब हुआ ये, इसने कह दिया कि भाई अब पता नहीं कौन सी आंधी कहां आ रही है, और केजरीवाल को लग रहा है कि भाई आंधी आ रही है, कि भाई वहां पे आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है, और ये आंधी हर जगह ये करवाता है, और इतनी ज्यादा आंधी आ गई उत्तराखंड के अंदर कि पूरी की पूरी पार्टी ही बह गई गंगा नदी के अंदर। कुछ दिन पहले हिमाचल में भी आंधी चल रही थी, पूरी की पूरी पार्टी ही जो है वो रिजाइन करके चले गए कि भाई इस झूठे के साथ कौन रहे। अब इसने कह दिया कि भाई वहां पे पुलिस ने जो है हमारे ऊपर हमला कर दिया है,
जी।
हमारे दफ्तर के ऊपर रेड किया है। पुलिस वाले भी बोले कि भाई ऐसा कोई रेड वेड नहीं हुआ है। अब सरकारी अमला है वो तो उस तरह से नहीं करेगा। बीजेपी वाले ने पूछा, कह रहे झूठे ये बताओ कि तुम्हारे ऑफिस के बाहर तो सीसीटीवी कैमरा है, कौन लोग गए, कब गए, कितने बजे गए, उसका सीसीटीवी फुटेज जारी करो। कुछ भी आप जो है झूठ बोल करके निकल जाओ। और दिक्कत क्या है हिंदुस्तान में, ये टेलीविजन वाले जो है ना, इनके जैसी जो कहते हैं क्या इनकी नीयत हो गई है, क्या हो गया इन लोगों को कि पैसे से इतना ज्यादा लगाव। अब तो पंजाब का भी ऐड आ रहा है, भाई पंजाब के लोगों को भी अपना माथा पीटना चाहिए दीवार पे जाके कि तुम्हारा मुख्यमंत्री ऐसा काहिल है जो पंजाब की जनता का पैसा वो खर्च कर रहा है दिल्ली के मुख्यमंत्री के प्रचार में। वो पंजाब की सरकार के कामकाज का कम और केजरीवाल के प्रचार का ज्यादा वो ऐड चल रहा है, वो नेशनल लेवल पे चल रहा है। अभी कहाँ है वो पंजाब में पंजाबियत वाले, कि गुरुमुखी को प्रधानता देनी चाहिए, ये क्यों ऐड आ रहा है हिंदी के अंदर, अब ये समझ में नहीं आएगा। तो ये दिक्कत है। ये केजरीवाल एक धूर्त किस्म के राजनीतिज्ञ हैं। वैसे धूर्त तो सब होते हैं, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही जो है बिल्कुल अलग आइटम है ये।
जी डॉक्टर साहब, केजरीवाल झूठ फैलाने का काम तरीके से कर रहे हैं तो कांग्रेस भारत में आग लगाने का काम ठीक से कर रही है। कांग्रेस पार्टी खुद को जीवित करने के लिए भारत जोड़ो यात्रा कर रही है, लेकिन इस यात्रा में काम भारत तोड़ने के और भारत में आग लगाने के हो रहे हैं। कांग्रेस ने आरएसएस पर अपने ऑफिशियल हैंडल से एक ट्वीट किया है जिसमें आरएसएस की ड्रेस में आग लगी तस्वीर शेयर की गई है। पोस्ट वायरल होते ही BJP आग बबूला हो गई और आरोप लगाते हुए कहा कि राहुल गांधी देश में आग लगाना चाहते हैं, वो भारत जोड़ो नहीं बल्कि भारत तोड़ो अभियान चला रहे हैं। डॉक्टर साहब, क्यों कांग्रेस की तरफ से इस तरह का ट्वीट किया गया, मकसद क्या था?
देखिए, जो मिसगाइडेड मिसाइल होता है ना, वो पता नहीं कहाँ गिर जाए। और कई बार फिल्मों में देखते होंगे कि कंट्रोल लूज हो गया तो मिसाइल उल्टा जो है खुद जो है आपके घर में, आपके बैकयार्ड में जो है वो वो ब्लास्ट कर जाता है। राहुल गांधी इस सुसाइड मिशन पे है। उस ट्वीट का कोई मायने मतलब नहीं है। आप आरएसएस से आपको लड़ना है या BJP से लड़ना है, यह आपको तय करना पड़ेगा। एक कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर आप इस तरह का राजनीतिक प्रहार करेंगे, आपने खाकी हाफ पैंट और आरएसएस में जो बेल्ट होता है उसको लगा करके आपने आग जलाता हुआ देखे भाई कि हम आरएसएस की चड्डी में, आरएसएस के हाफ पैंट में जो है हम लगा रहे हैं, क्या आग लगा रहे हैं। ये यात्रा आरएसएस को खत्म करने के, आरएसएस में आग लगाने के लिए यात्रा की जा रही है। 145 दिन और है और इनके दिमाग में कोई भूसा भर दिया है कि इनको लग रहा है कि 145 दिन में आरएसएस में आग लगा के हम खत्म कर देंगे। किस दुनिया में यह व्यक्ति जिंदा है? आप BJP से लड़ना चाहते हो, आप BJP से लड़ो, BJP के खिलाफ आप जो कर, करना है आप करें, लेकिन जब इधर का कंपार्टमेंट खाली हो या उसमें भूसा भरा हुआ हो, जब आपकी दृष्टि समझ में नहीं आता है कि भाई आप क्या सही क्या गलत करें, आप नक्सलियों के तरह, जिहादियों के तरह, आईएसआई के दलाल की तरह, पाकिस्तान के एजेंट की तरह आप हिंदुइज्म और हिंदू संगठनों के ऊपर हमला करेंगे, आपकी राजनीति का चैप्टर क्लोज्ड। ये हिंदुस्तान है, यहां आपको जो लड़ाई जिससे लड़नी है उससे लड़नी चाहिए। मुस्लिम वोटों के चक्कर में, चूंकि आप केरल के अंदर हैं और वहां आपने खाकी पैंट में आग तो लगा दी, कभी टोपी में आग लगाने की हिम्मत पड़ेगी? वहां पीएफआई रात दिन हिंदुओं और क्रिश्चियंस की हत्या कर रहा है। जालीदार टोपी में आग लगाने की हिम्मत कर पाओगे राहुल गांधी?
तो ये भारत जोड़ना वोड़ना तो अब तो गया गड्ढे में। ये कांग्रेस पार्टी अपने आप को रिवाइव ही कर ले इस यात्रा के जरिए तो बहुत बड़ी सफलता मानी जाएगी, जिसकी उम्मीद लग नहीं रही है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।